ग्रहों में युवराज की श्रेणी के ग्रह, वहीं ये भी कहा जाए कि युवा ग्रह बुध अपने राशि संचरण को परिवर्तित कर रहे हैं। 17 दिसंबर 2020 वो तारीख रहेगी जब बुध बृहस्पति के राशि स्थान में धनु राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे, जो कि गुरु का मूल त्रिकोण राशि स्थान भी है। और वहीं 5 जनवरी की सुबह के अंतराल तक सूर्यदेव के साथ धनु राशि में ही चलायमान रहेंगे। सूर्य और बुध का बुधादित्य योग तो बनेगा, तो वहीं पर आप ये भी देखें कि मल मास के इस समय अंतराल में बनी हुई ये युति संगत स्थिति कामकाजी क्षेत्र में अपने प्रभाव को किस तरह से दे सकती है, हम अपने जीवन में कैसे रिफ्लेक्शंस को देख पाएंगे, ये जानना आवश्यक है। आप मैनेजमेंट की किसी बड़ी डेजिग्नेशन के साथ में जुड़ाव रखते हैं या फिर अभी तक सेल्फ डिसिप्लिन में एक कमी लंबे समय से आप अनुभव कर रहे थे, वक्ता हैं और निर्णायक मौके के ऊपर जो हमारी एक तरह से डिलीवरी की अप्रोच थी वो नेगेटिव होती चली जा रही थी। लेखकीय विधाओं के साथ में जुड़े हुए हैं और कंटेम्प्ररी पोजीशंस के ऊपर लिखना होता है, तो वहीं जहां सिचुएशनल अवेयरनेस के साथ में चलते हुए खुद को एक फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में ढालना होता है, इन सारे ही क्षेत्रों में बुध का इम्पैक्ट प्रभाव बहुत गहरे तरीके से निकल कर आता है। तो वहीं त्वचा जनित स्थितियों के साथ में भी बुध का प्रभाव बहुत गहरा है। दूसरी ओर थायराइड जनित जो रोग हैं वहां पर भी बुध की जो स्थितियां हैं वो काफी हद तक अपने प्रभाव को देने वाली होती है। वहीं बुध आप देखें कि यहाँ पारे की प्रकृति के ग्रह हैं, जिस भी ग्रह के साथ में विराजित और चलायमान होंगे उन्हीं की प्रकृति को अपनाकर निरंतर चलते चले जाएंगे। इसी वजह से आप देखें कि सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी बनता है। किंतु ये बात स्मृतियों में रखने लायक है कि देवगुरु बृहस्पति और बुध आपस में शत्रुता रखने वाले ग्रह हैं। देवगुरु बृहस्पति जहां ज्ञान के आधिपत्य को व्यक्ति के साथ में समागम देने वाले होते हैं, तो वहीं पर जो बुध की पोजीशन है वो कंटेम्प्ररी अप्रोच में जो इंफॉर्मेशन मिल रही है उसको कहीं ना कहीं कन्वर्ट करके जीवन को चलाने का कार्य करती है। जब ज्ञान और सूचना के भीतर कहीं ना कहीं क्लैशेस आने लगते हैं तो वहीं से व्यक्ति की बुद्धि दिग्भ्रमित होने लगती है। वो अपने अनुभव के ऊपर भरोसा करे जो इतने वर्षों से उसके साथ में चला है, या फिर वही व्यक्ति विशेष अपने कंटेम्प्ररी सिचुएशंस के ऊपर भरोसा करके चले जो आज उसके सामने है। फैसिनेशन से दूर हटकर इन सारी ही गणनाओं को समझने की आवश्यकताएं रहती है। हालांकि मैंने निवेदन किया है कि जब भी ऐसे परिवर्तन हो हमको गणपति आराधना और उपासना के साथ में जीवन लगातार चलायमान करना चाहिए।
तो वहीं एक और बात आप स्मृतियों में रखिएगा कि किसी चेंज की ओर जा रहे हैं, वो चेंज हमारे लिए कितना बेहतर है या फिर रुक जाना चाहिए, ये भी गणनाएं हम सम्मुख रखने का प्रयास करेंगे। तो वहीं पे सूर्यदेव जब देव गुरु बृहस्पति के राशि स्थान के भीतर हो तो व्यक्ति अपने लिए कंफर्ट जोन को कैसे छोड़ सकता है, गृहस्थ जीवन के ऊपर इस युति का प्रभाव किस तरह से आएगा। आप लॉन्गर टर्म की एक तरह से फाइनेंशियल प्लानिंग करना चाहते हैं तो वहां कैसे निर्णय ले सकते हैं। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में एक निवेश की ओर जाना है और अभी तक हम गणनाओं को अपने भीतर से बाहर नहीं निकाल पा रहे थे। ये समय स्पष्ट तौर के ऊपर वो सारे ही संदेश आपको देता चला जाएगा। हम यहाँ शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। यहाँ आप देखिएगा कि जो आध्यात्मिक चिंतन है वो आपके लिए विकसित होने वाला होगा इन दिनों के अंदर। तो वहीं अनुभव के ऊपर कंटेम्प्ररी सिचुएशंस के साथ में चल रही पोजीशंस हावी रहेगी। जो भी युवा व्यक्ति विशेष है जो अपने कामकाज में अभी-अभी जुड़ा ही है, आपने अपनी एजुकेशन को कंप्लीट किया और फिर बिजनेस की ओर या फिर जॉब की ओर आपने जुड़ाव को अभी एक तरह से पहचाना ही है, तो आप ये ध्यान रखिएगा कि इस समय अंतराल में नए ऑफर्स आपकी प्रतीक्षा करने वाले होंगे। व्यापार की शुरुआत पाँच छह महीने पहले हुई है और नया ऑफर आता है, आप फैसिनेशन के साथ में चलना शुरू करते हैं, उससे बचना होगा। नौकरी पेशा जीवन में कुछ ही महीने हुए हैं और आपके कामकाज को देखकर लोग प्रभावित होते हैं, आप अपना सीवी अपडेट करते हैं और ऑफर्स आ जाते हैं। मेरा निवेदन है कि 5 जनवरी 2021 तक आप थोड़ा सा संभल कर निर्णय लेने वाले रहिएगा। हालांकि यही जो कम्युनिकेशन की अप्रोच है वो एक स्पष्टता लिए हुए होगी और उस स्पष्टता में मृदुभाषिता भी बनी रहेगी। इसी वजह से ये आधार बेहतर। आप मैनेजमेंट की किसी भी डेजिग्नेशन के साथ में चल रहे हैं, लग रहा था कि जॉब जा सकती है, परेशानियां निकल कर आ सकती है, ऐसी कोई भी स्थिति सामने नहीं है। आप निर्बाध गति से चलते चले जा रहे हैं। तो वहीं व्यक्तिगत जीवन में जिस पराक्रम के बढ़ने की आवश्यकताएं होती है वो पराक्रम भी यहाँ आपके लिए बढ़ता चला जाएगा। भाइयों और दोस्तों के साथ संबंधों में छोटी-छोटी तलखियों को भुलाकर आगे बढ़ने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। मैनेजमेंट की एजुकेशन के साथ में आपका जुड़ाव है तो ये समय बेहतर परिणामों को निक्षेपित करता चला जाएगा। ये भी आधार आपके लिए बना हुआ है। तो वहीं एक निवेदन मैं आपसे और भी कर रहा हूं, गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ आप लगातार करते रहिएगा। वहीं चर्चा करता हूं वृषभ राशि की। बुद्धि यहां पर दिग्भ्रमित हो सकती है, कंफ्यूजन सामने आ सकते हैं। उन कंफ्यूजन से दूर हटकर जीवन को देखना होगा। कोई व्यक्ति आपके सामने ऑफर लेकर आता है, आपको लगता है कि वाकई में योजना बड़ी शानदार है और उसी के साथ में बढ़ना शुरू कर देते हैं, किंतु निवेदन है कि 5 जनवरी 2021 तक किसी भी चमक और दमक के बहकावे में आप आने वाले नहीं हो। दूसरी ओर कुटुंबीजनों से सहयोग की अपेक्षा यहाँ नहीं करनी चाहिए। अपनी वाणी के ऊपर आप नियंत्रण रखिएगा। दस बार सुनना, दो बार बोलना और इतना तार्किक बोलना कि अगला व्यक्ति प्रभावित होकर रह जाए, इस गुण धर्म को अपने साथ आप अपना कर चलिएगा। किंतु त्वचा जनित रोग यहाँ परेशान करने वाले हो सकते हैं। क्रिएटिव फील्ड के अंदर छोटे छोटे क्लैशेस सामने आएंगे जो अधिक परेशान करने वाले नहीं हो, ये आप ख्याल रखिएगा। कई बार व्यक्ति को चेंजेस से बचना चाहिए। ये वही समय रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ जुड़े हुए लोगों के लिए है। यहाँ शेयर मार्केट संबंधी किसी भी बड़े निवेश की ओर आप जाना चाहते हैं, उसको टुकड़ों में बांट कर रखें। व्यक्ति को लगता है कि एक ही पूंजी एक ही जगह लगाकर मैं बहुत अच्छे परिणाम लेकर आ सकता हूं, किंतु कई बार आपको लग रहा है पोजीशंस और क्लैरिटी में थोड़ी सी ब्लर्ड अप्रोच है, ये हम नहीं समझ पा रहे हैं, किंतु सिचुएशन बता रही है। और बुध के एक तरह से बृहस्पति के राशि स्थान में होने की वजह से ऐसे सारे ही डिलेमा सामने निकल कर आते हैं, जिनसे आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा। और वहीं मैं आपसे ये भी निवेदन करूंगा कि हिडन प्रॉब्लम्स के साथ में आपको बहुत ज्यादा चिंतन स्थापित करने से बचना चाहिए। जो परेशानियां जीवन से दूर जा चुकी हैं उनके बारे में सोचना और खुद को व्यथित करते चले जाना कतई सही नहीं है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर आप यहां थोड़ा सा संभल कर चलने का प्रयास जरूर करें। वहीं मिथुन राशि, यह समय व्यापारिक चिंतन को बढ़ाने का है। जहां पर भी आप बिजनेस में एक रोटेशन को प्राप्त नहीं कर पा रहे थे, कहां कमी है उसको हम कैसे सुधारेंगे और सुधारने के पश्चात हमको किस तरह के क्रियान्वयन की तरफ जाना होगा, ये सारी ही योजना बनाकर रखिएगा। वहीं प्रबंधन की श्रेष्ठता आपके सामने स्थापित है। यहां इस बात को भी स्मृतियों में रखें, ये भी ध्यान रखें कि जो बुध की स्थितियां हैं सूर्य देव के साथ में जो चलायमान रहेंगी, यहां व्यापारिक साझेदारियों के अंदर कई मुश्किलों के हल आपके सामने निकलकर आ सकते हैं। भाग्य का सहयोग उस स्तर के ऊपर नहीं है, किंतु एक बात आवश्यक रूप से है कि कमीशनिंग ब्रोकरेज संबंधी कामकाज में जो निर्णायक सफलता लंबे समय से आपको प्राप्त नहीं हो पा रही थी, ये समय विशेष वहां बहुत बेहतरी लेकर आ रहा है। ऋण संबंधी चिंताएं जो चल रही थी, भले ही ऋण लेकर हमको एक तरह से हाल ही की समस्याओं का निराकरण करना था या फिर ऋण चुकाकर हमको एक तरह से अभी एक कंफर्ट में आना था, दोनों ही सिचुएशन के अंदर बुध की ये स्थिति आपके लिए बेनिफिट लेकर आ सकती है। नौकरी पेशा जीवन में किसी भी बड़े परिवर्तन की ओर आप जाना चाहते हैं, मैं आपसे करबद्ध होकर निवेदन करूंगा कि जब तक स्पेसिफिक क्लैरिटी सामने नहीं हो, यहां कॉन्फिडेंस बहुत अच्छे से रहेगा, यहां सिचुएशनल पोजीशन के साथ में आप चलने वाले होंगे, किंतु आज की सिचुएशन में कंटेम्प्ररी या एग्जिस्टिंग जॉब में फ्रस्ट्रेशन है और आपको लग रहा है कि नई नौकरी की तरफ जाते ही एक बार समस्या का निस्तारण हो जाएगा। वहीं लॉन्गर टर्म के बारे में सोचिएगा कि मैं सात आठ वर्ष से इसी कंपनी के अंदर चल रहा हूं, ये कंपनी ल्यूक्रेटिव ऑफर तो जरूर दे रही है, किंतु मुझे सोचना होगा, विचार करना होगा कि मैं उस ओर बढ़ूं या नहीं बढ़ूं। ये सारी ही गणनाएं अपने साथ में आप स्थापित करके जरूर चलें। तो वहीं कर्क राशि के जातकों के लिए ये जो बुध का परिवर्तन है, सर्वप्रथम आप अपने नौकरी पेशा जीवन में या व्यापार में उन लोगों से दूर रहिएगा जो कई बार आपको बहकाने वाले स्तर की ओर लेकर चलते हैं या ऐसे गफलतों में उलझा देते हैं जहां से आपका सरोकार दूर दूर तक भी नहीं था। कोई उच्च अधिकारी आपको कहता है कि आप इस कामकाज की ओर संलग्न हो जाएं, आपकी प्रोफाइल चेंज की जा रही है, उसके पीछे वजह क्या है, उसके पीछे की स्थितियां क्या है, ये सब कुछ जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक रहेगा। उसके बाद में ही परिवर्तन को आप स्वीकार कीजिएगा। वहीं बुध अपने स्वराशि स्थान को भी देख रहे होंगे, तो इसी वजह से एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में या विदेश संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र में आप नए निवेश की ओर जाना चाहते हैं, वहां स्थितियां आपके लिए बेहतर कही जा सकती है। दूसरी ओर आप इस बात को स्मृतियों में रखिएगा कि जो त्वचा जनित रोग होते हैं वो यहाँ पर परेशान करने वाले नहीं हों। अपने खान पान के ऊपर नियंत्रण रखना, तो वहीं पर हम यदि प्रायर बेस के ऊपर किसी भी मेडिकेशन के साथ में चल रहे हैं तो वहां पर भी कोताही नहीं बरतना आवश्यक रहेगा। नौकरी पेशा जीवन में किसी भी ऑफर को स्वीकार करने से पहले बहुत अधिक सावधानी बरतने का प्रयास करें। तो वहीं दूसरी ओर यात्रा संबंधी कामकाज में भी जहां स्पष्ट हो वहीं आपको बढ़ना चाहिए। प्रबंधन संबंधी कार्य क्षेत्र में जो भी हमारे जीवन के या फिर ऑफिस कल्चर के परामर्शदाता हैं उनके साथ में चर्चा करके ही हमको अपनी गति का प्रवाह बढ़ाना चाहिए। शेयर मार्केट संबंधी निवेश में भी सावधानी बरतने का प्रयास कीजिएगा। तो वहीं सिंह राशि, यहां आप देखिए कि जो लंबे समय से आप कैलकुलेशंस के साथ में चल रहे थे शेयर मार्केट की कि यहां निवेश किया जा सकता है, ऐसे बढ़ा जा सकता है, वो सारी गणनाएं अब सामने रखने का समय आ चुका है। दूसरी ओर कमीशनिंग संबंधी कामकाज में बढ़ोतरी के सिरे आपके सम्मुख उपस्थित रहेंगे। सूर्य और बुध का जो ये बुधादित्य बना हुआ है और साथ में ही संतान पक्ष के साथ में जुड़ी हुई स्थितियों की मैं बात करूं तो आप उनके जीवन को लेकर कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहते हैं, 5 जनवरी 2021 तक उसको भी टालने का प्रयास आप जरूर करें। मैनेजमेंट संबंधी स्टडीज की ओर हैं और आपको लग रहा है कि मैं एक इनोवेटिव पोजीशन की ओर खुद को चलता हुआ देख रहा हूं, तो उस पर विश्वास कीजिएगा और उस कैलकुलेशन को जीवन में किस तरह से जगह दी जा सकती है ये भी गणना अपने साथ में स्थापित करें। तो वहीं क्षमताओं के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी कामकाज है वहां आपको जल्दबाजी दिखाने से बचना चाहिए। ये बात स्मृतियों में रखनी होगी कि व्यापार में आकस्मिक धन लाभ सामने आ सकता है। अब उस आकस्मिक धन लाभ को सहेजा कैसे जाए उसके बारे में बहुत ज्यादा कैलकुलेशंस रख के चलिएगा। आध्यात्मिक चिंतन लगातार विकसित हो रहा है, किसी भी व्यक्ति विशेष से बातचीत हो रही है, उस चर्चा में इस आध्यात्मिक चिंतन को भी शुमार करते चले जाना आपके लिए बहुत अधिक बेहतर है। तो वहीं भूमि संबंधित कामकाज में कोई भी बड़ा निर्णय वैसे तो मलमास से लिया भी नहीं जाता, किंतु किसी कैलकुलेशन को आप बढ़ा भी रहे हैं तब भी आप 5 जनवरी 2021 तक बहुत अधिक सावधानी बरत कर चलिएगा। वक्ता संबंधी क्षेत्र विशेष में आपको बड़ी सफलता यहां पर मिल सकती है। तो वहीं कन्या राशि, सर्वप्रथम यहां आप देखिएगा कि जो मन के भीतर संकोचन की भावना होती है वो बढ़ सकती है। एंग्जाइटी ड्रिवन इश्यूज के साथ में आप नहीं चलने वाले हों, इस एक बात के ऊपर बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव रहकर चलें। दूसरे स्तर के ऊपर क्योंकि बुध अपने स्वराशि स्थान को देखने वाले होंगे, सूर्यदेव की दृष्टि भी मिथुन राशि स्थान के ऊपर होगी, इसी वजह से आजीविका का कोई भी नया माध्यम आपने विकसित कर रखा है और अब उसके साथ में आप निरंतर गतिमान होना चाहते हैं, ये समय वहां पर आपको बेहतर प्रवाह देने वाला होगा। वहीं शेयर मार्केट संबंधी निवेश भी यहाँ हितगामी रहेंगे और लंबे समय के लिए बेहतर परिणामों को लेकर आएंगे। पिता के साथ आप किसी भी कार्य क्षेत्र में संलग्न हैं तो आपको मेजर लेवल की रेस्पॉन्सिबिलिटी यहां पर मिलने वाली हो सकती है। ये भी एक प्रमुख आधार आपके लिए बना हुआ है। किंतु कमीशनिंग संबंधी कामकाज में किसी भी व्यक्ति विशेष के ऊपर अत्यधिक भरोसा करने से आपको बचना चाहिए, ये भी एक निवेदन। तो वहीं आप ये ध्यान रखिएगा कि नौकरी पेशा जीवन में यदि आप सर्विस इंडस्ट्री के साथ में जुड़े हुए हैं, कोई भी ल्यूक्रेटिव ऑफर आपके सामने आ रहा है, उसके पीछे का बेस क्या है, हम किस तरह से उस कार्य क्षेत्र में खुद को बढ़ा सकते हैं, ये सारी कैलकुलेशन जब तक स्पष्ट नहीं हो तब तक आगे बढ़ने से रोकना चाहिए। वहीं नौकरी पेशा जीवन में चिंताएं सिर्फ चिंताएं हैं, एग्जीक्यूशन के लेवल के ऊपर वो चिंताएं नहीं आने वाली है। भाग्य के सहयोग से किसी भी कर्म को कर रहे हैं तो अभी यहाँ रुक जाना ही हितकर है। तो वहीं ये ध्यान रखिएगा कि सूर्य देव के साथ में यहाँ हृदय के कारक भाव की पोजीशंस बहुत ज्यादा प्रभावी है, तो हृदय संबंधी रोगों से बहुत ज्यादा सावधानी रखनी चाहिए। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम यहां नौकरी पेशा जीवन में जब मैंने सूर्य परिवर्तन के साथ में चर्चा की थी तब भी कहा था, आज फिर से निवेदन कर रहा हूं, जॉब में लंबे समय से आप सक्रिय नहीं थे, फिर से सक्रियता का कोई भी ऑप्शन और ऑफर सामने आ रहा है तो इस बात को समझकर चलने की आवश्यकता रहेंगी कि उस ऑफर में कॉम्प्रोमाइज भी है, तब भी सहज स्वीकारोक्ति बनाकर रखी जाए। भाग्य का सहयोग यहां पुरजोर तरीके से आपको मिलता चला जाएगा, कहीं पर भी नेगेटिव अप्रोच नहीं है। तो वहीं ढैया का जब प्रभाव चल रहा हो, पराक्रम के साथ में सूर्यदेव और बुध युति संगत स्थितियों में हो, बुध अपने स्वराशि स्थान को देख रहे हो, तो आप इस बात को स्पेसिफिक लेवल के ऊपर जगह देकर चलें कि हम यहां शेयर मार्केट संबंधी निवेश और वहीं कमीशनिंग संबंधी कामकाज में एक बड़े लेवल की ओर जा रहे हैं। वक्ता संबंधित शैली के साथ में आपकी यूनिक अप्रोच रही है, जहां दूसरे कलीग्स किसी व्यक्ति विशेष को कन्विंस नहीं करके आ पाते और वहीं आपकी आवश्यकता रहती है। आप इस जिम्मेदारी का बखूबी निर्वहन करके खुद के लिए और ज्यादा पॉजिटिव अप्रोच को क्रिएट करने वाले होंगे। यात्रा संबंधी कामकाज भी यहां पर लाभ देंगे। तो वहीं मैनेजमेंट की एजुकेशन आपने कंप्लीट की है और खुद के लिए एक स्टार्टअप के अप्रोच को आप देख रहे हैं, इस बात को बहुत ज्यादा समझ कर चलने की आवश्यकता रहेगी कि हम कहीं पर भी जल्दबाजी में 15 जनवरी के पहले ऐसे निर्णय को एग्जीक्यूशन के अंदर नहीं लेकर आए, वहां तक रुकना जरूरी। तो वहीं भाइयों के साथ में कोई भी अर्थतंत्र का वाद और विवाद जुड़ा हुआ था जिसका कोई भी सॉल्यूशन सामने नहीं था, ये समय अंतराल वहां पर भी आपके लिए समाधान लेकर आ सकता है। दोस्तों के साथ संबंध फिर से प्रगाढ़ होते चले जाएंगे। तो वहीं वृश्चिक राशि, सर्वप्रथम आप देखिएगा कि जो वाणी संबंधित कामकाज है वहां एग्रेसिव होने से आपको बचना होगा। मार्केटिंग के साथ में जुड़े हुए हैं, इवेंट मैनेजमेंट के अंदर भी आपका कम्युनिकेशन एक तरह से सहयोगी स्तर के ऊपर चलने वाला होता है, तो ऐसी प्रवृत्तियों में भी बहुत ज्यादा सजग रहना होगा। हम क्या कह रहे हैं, अगला व्यक्ति उस बात को किस तरह से ले रहा है, ये भी एक निर्णायक प्रवृत्ति यहां सामने रहनी चाहिए। तो वहीं ये भी निवेदन करूंगा कि कुटुंबी जनों के साथ में जो छोटे-छोटे वाद और विवाद चल रहे थे उनको सुलझाने का प्रयास यहाँ बहुत अधिक आपको नहीं करना चाहिए। जो रफ्तार चल रही है उसके साथ में ही चलते चले जाएं। दूसरी ओर हिडन प्रॉब्लम्स जो लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी वहां पर भी आपको एक तरह से सजग रहना होगा। नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन स्वीकार किए जा सकते हैं। तो दूसरी ओर व्यापारिक जीवन के अंदर आप किसी भी नए निवेश की ओर बढ़ना चाह रहे थे तब भी निवेदन है कि अभी आप कैलकुलेशंस को साथ में लेकर चलें, बहुत ज्यादा जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेना चाहिए। अर्थतंत्र में धीमी प्रगति और धनागमन यहां पर बना रहेगा।
तो वहीं डिप्लोमेसी की जहां रिक्वायरमेंट है वहां बहुत ज्यादा स्पष्ट शब्दों के साथ आपको चलने से बचना चाहिए। तो वहीं धनु राशि के लिए यह परिवर्तन प्रभावी है उनके ही राशि स्थान के साथ में, तो इसी वजह से जो एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ में आप चल रहे थे वो पुनः आपको प्राप्त होगा। जिस अनुभव के साथ में आपका जीविकोपार्जन चला है उसी से आप और ज्यादा फायदा उठा पाएंगे। बुध अपने राशि स्थान को देख रहे हैं, सूर्य देव की भी पोजीशन सप्तम भाव के साथ में और राशि भाव यानी कि बुध के राशि भाव के साथ में जुड़ी हुई है। तो इसी वजह से ब्रोकरेज संबंधी कामकाज में वृद्धि, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में लंबे समय से एक्सपेक्टेशन थी कि यहां से गेन हो और हम अपने जीविकोपार्जन को और सुदृढ़ कर पाएं, वो स्थितियां भी बनती चली जाएंगी। व्यापारिक साझेदारियों में कोई भी मन मुटाव चल रहे थे उनसे भी अब एक दूरी संभव है। दूसरी ओर आप इस बात को भी स्मृतियों में रखिएगा कि नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से जिस अवसर की तलाश में आप थे, अब वो अवसर आपके सम्मुख बहुत आसानी से सामने आ सकता है। यात्रा संबंधित कामकाज भी फायदा पहुंचाएंगे। तो वहीं पर 17 दिसंबर से लेकर 5 जनवरी 2021 तक के समय अंतराल में आप यहां भूमि संबंधित निवेश से बचिएगा। वैसे मलमास चल रहा है, व्यक्ति ऐसे निवेश की ओर जाता नहीं है, किंतु आपको फिर भी लगता है कि मुझे ऐसे कार्य की तरफ जाना है, तब भी यहां बचना आपके लिए सार्थक है। और कहीं पर भी कोई व्यक्ति विशेष आपको ल्यूक्रेटिव ऑफर दे रहा है कि हमारे साथ में जुड़ जाइए, उसकी मनोस्थिति और मनोभावना कैसी रही है, उसकी हिस्ट्री लोगों के साथ में किस तरह से रही है, ये भी जानकर आप चलने का प्रयास करें, अन्यथा रुकना ही बेहतर है। वहीं मकर राशि, सर्वप्रथम आप ये देखें कि जो खर्चे होते हैं वो यहां पर बढ़ने वाले होंगे, किंतु अंततोगत्वा यही खर्चे निवेश की शक्ल में सामने आएंगे। दूसरी और ये भी समझना होगा हमको कि जो स्वास्थ्य में छोटी-छोटी परेशानियां बारंबार सता रही थी, वहां 21 दिसंबर से लेकर 5 जनवरी के मध्य एक नियंत्रण का आधार बना रहेगा। जो लोन संबंधी परेशानियों के साथ में आप जूझ रहे थे, किश्तें चुका पाना वो प्रॉपर बेस के ऊपर संभव नहीं हो पा रहा था, जो महीने का फ्लो होता है उसमें कहीं ना कहीं एक नेगेटिविटी आ रही थी, वो चिंताओं के चरम को हमको प्रदान करती चली जा रही थी। वहां जब द्वादश से बुध अपने राशि स्थान मिथुन राशि स्थान को देखने वाले होंगे तो वहां आपको एक मेजर रिलीफ मिल सकती है। शत्रु यहां हावी नहीं हो पाएंगे। विदेश संबंधी कार्यों में धैर्य बनाकर रखिएगा। सफलता 1 जनवरी से 5 जनवरी के मध्य आपके सम्मुख आ सकती है या फिर संकेत प्राप्त हो सकते हैं। तो वहीं कुंभ राशि, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में यह समय आपके लिए बेहतर कहा जा सकता है। किसी भी बड़े निवेश की ओर जाना है, आप अपनी गति को प्रवाहित कर सकते हैं। तो वहीं जो भी कार्य आपके लिए लंबे समय से रुके हुए थे, अटके हुए थे, जहां प्रवाह नहीं था, इस समय वहां आपको बेटरमेंट देने वाला होगा। तो वहीं भाग्य का अच्छा खासा सहयोग यहां प्राप्त होता चला जाएगा। प्रबंधन संबंधी कामकाज में भी श्रेष्ठताएं आपको एक तरह से नया आधार देती चली जा रही है। इस बात को भी स्मृतियों में रखिएगा कि कमीशनिंग संबंधी कामकाज में भी वृद्धि पूर्णकालिक तौर के ऊपर उपस्थित रहने वाली होगी। ये जो समय का आधार आपके लिए है, गृहस्थ जीवन के साथ में कोई भी परेशानियां चल रही थी वहां पर भी सॉल्यूशन लेकर आ सकती है। मीन राशि की यदि मैं चर्चा करता हूं तो आपके लिए जो जीवन का प्रबंधन है वो श्रेष्ठता की ओर जाने का कार्य करने वाला होगा। वहीं मानसिक सुख में कमी रह सकती है, इस बात को आप ख्याल रखिएगा। वाणी संबंधित कामकाज के अंदर जो अभी तक कार्य आप साध नहीं पा रहे थे वहां पर भी बेटरमेंट की पोजीशंस बनी हुई है। व्यापारिक जीवन में चुनौतियों का सामना करना, उनसे पार पाना और पार पाकर खुद को एक तरह से संबल देते चले जाना, ये सारी ही गणनाएं उपस्थित रहने वाली होंगी। तो वहीं पर यह भी आप ध्यान रखिएगा कि नौकरी पेशा जीवन में मैनेजमेंट को लेकर या कोई ऐसी यूनिक डेजिग्नेशन को लेकर ऑफर आ रहा है, आप उसको स्वीकार करने वाले हो सकते हैं। तो ये था बुध का होने वाला राशि परिवर्तन, जो कि 17 दिसंबर से लेकर 5 जनवरी तक प्रभावी रहने वाला होगा। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।